हेलो एवरिवन, वेलकम बैक टो लिव लाइव इद वन दनातो फ्रेंट्स आज के वीडियो में मैं आप सभी के साथ अपने सारे हैंड मिट क्राफ्ट का कलेक्शन शेयर करने वाली हूँ नेक्स्ट मैंने यह खूबसूरत सा लिपनाट बनाया है और इन सभी का वीडियो आपको मेरे चैनल पर मिल जाएगा और यह बहुत ही ज्यादा इजी टू मेक है नेक्स्ट हम चलते हैं यह खूबसूरत सा क्विलिंग आट जो की मेरा फेवरेट है नेक्स्ट हम आजाते हैं यह खूबसूरत सा लिपनाट और लिपनाट के कई सारे वीडियो आप लोगों को मेरे चैनल पर देखने को मिलेंगे तो आप एक बार जरूर चेक कीजिएगा और उसके बाद मैंने यह खूबसूरत सा टेक्शरा ट्राइ किया था जो की बहुत ही ज़्यादा प्यारा बन कराया है नेक्स्ट मैंने यहां बचे हुए फैबरिक का यूज़ करते हुए एमरेटरी हूप में यह खूबसूरत से वाल डेकवर बनाया थे तो इस तरह के मैंने दो वाल डेकवर बनाया थे और यह बहुत ही ज़्यादा प्यारे लगते हैं वाल पे लगने के बाद आप भी बचे लिपनाट के कई सारे वीडियो आपको मेरे चैनल पर देखने को मिलेंगे क्योंकि मुझे मिररवक करना बहुत पॉसंद है इसलिए मैं ज्यादा था लिपनाट अपने चैनल पर शेयर करती हूं और उसके बाद मैंने बनाया यह खूबसूरत सा मदुवनी पेंटिंग और जिसे भी मैंने फर्स टाइम ट्रा इकिया ठा और इसके बैक साइड में मैंने यह लिपनाट बनाया था जिसे कि मैंने बिना क्ले का यूज की मैं बनाया था next मैंने ये खुबसूरत सा wall art बनाया था जिसके उपर मैंने texture art किया था first time ही texture art मैंने इसके उपर try किया था और ये बहुत ही प्यारा बनकर आया और उसके बाद next ये भी एक lip pan art है और next मैंने ये खुबसूरत सा राजस्तानी wall art बनाया था इसका वीडियो मेरे चैनल पर नहीं है क्योंकि मैंने इसे यूट्यूब पर आने से पहले ही बनाया था next मैंने ये quick and easy सा wall decor बनाया था जो कि 4 के set में था और ये 10 रुपे में ही बनकर ready हो गया था मैंने यहां 10 रुपे के packet mirror का लाया था और उसी का यूज करके ये चार का set ready किया था तो ये भी बहुत ही quick and easy सा wall decor है तो अगली handmade craft है ये खुबसूरत सा wall decor जो कि मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद है और next मैंने ये खुबसूरत सा और cute सा craft बनाया था जो कि Valentine डे पर बनाया था next है ये kitchen decor उसके बाद हम आ जाते हैं इस तरह की wall hanging का तो इसे मैंने पिछले साल दिवाली पर बनाया था और ये बहुत ही ज़्यादा प्यारा लगता है और इसे मैंने waste newspaper का यूज करके बनाया था और आप अगर इस तरह के wall decor को market में खरीदने जाये तो आपको 200-300 रुपए खर्च करने पड़ेंगे पर यहाँ पर मैंने इसे waste newspaper से बनाया था again इस wall hanging को भी मैंने waste newspaper से ही बना कर ready किया था थोड़े से woolen thread और mirror का यूज करके next है यह kite wall decor इस तरह के wall decor वगरा आजकल काफी ज़्यादा trend में है और इसे भी मैंने woolen thread की help से बनाया था बिल्कुल free of cost में again मैंने एक खूबसूरत सा wall hanging का set बनाया था और इसे भी मैंने waste newspaper का यूज करके बनाया था इस तरह के traditional wall hanging दिवाली के time में काफी ज़्यादा अच्छे लगते हैं घर में सजाने के लिए next मैंने यह decorative tray बनाया था जिसे कि आप wall decor की तरह भी use कर सकते हैं और उसके बाद मैंने यह गर में पड़े पुराने जो बास के पंके होते हैं उसका यूज करके खुबसूरत सा wall decor create किया था जिसे कि हम दोनों तरफ से यूज कर सकते हैं इस तरह के बास के पंके मेरे पास पड़े थे तो मैंने इस तरह से इसे reuse कर लिया next मैंने यहाँ पर यह बनाया है खुबसूरत सा dot mandala और इसे भी मैंने first time ही try किया था और यह बहुत ही ज़्यादा प्यारा लगता है next मैंने यह खुबसूरत सा golden dot बनाया था और इसे भी मैंने first time ही try किया था next है यह खुबसूरत सा wall decor जो कि मेरा favorite है मेरे जितने भी craft है मुझे उसमें सबसे ज़्यादा पसंद यही वाला craft है next मैंने यहाँ पर mirror का use करके यह 3 का set बनाया था और यह wall decor बहुत ही ज़्यादा प्यारा लगता है और यह wall decor बहुत ही quick and easy सा है ताकि इसे आप आसानी से 10 पंद्रमेंट में बना कर ready कर सकते हैं और इसे मैंने 2 साल पहले दिवाली के time पर बनाया था मेरे घर में यह आज भी ऐसे ही लगा हुआ है और next मैंने यह दिया एक लिया था जिसे कि मैंने खुदी paint करके decorate किया था next मैंने बनाया था यहाँ पर यह खूबसूरत सा candle holder जो कि मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद है next मैंने वाल पुट्टी का यूज करके यह कुछ craft बनाया था जो कि मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद है और यह बहुत ही प्यारे लगते हैं जो भी देखता है इसके वारे में ज़रूर पूछता है मैंने पिछले साल यह Christmas की टाइम पर खूबशूरत सा wall decor बनाया था उसके बाद मैंने यह वाला एक first time ट्राइ किया था इस तरह का wall decor next है यह kite wall decor जिसे कि मैंने मकर सकरांती की टाइम में बनाया था और इसे हर मकर सकरांती में मैं decoration के लिए यूज करती हूँ next मैंने wall putty का यूज करके यह कुछ candle holder बनाया थे जो कि मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद है और आप देख सकते हैं कितने ज़्यादा प्यारा लग रहे है और मुझे तो यह heart shape वाला candle holder बहुत ही ज़्यादा पसंद है इन तीनों में से मुझे यह सबसे ज़्यादा इसमें हम द्या वागरा भी जला सकते हैं वाल में हेंकरने के बाद मत और पिछले साल मैंने यह थोपसूरत साल लक्षमी चरन वाला रंगोली बनाया था जिसी की हम रंगोली के लिए यूज कर सकते हैं और निक्स। है यह फूपसूरत सा ओर जिसे कि मैंने एम arc लाए को और लाश में मैंने ये खुबसूरत सा एक candle holder बनाया था जिसे के मैंने waste cooler से बनाया था तो आज के मेरे सारे craft यहीं तक थे ऐसे मैंने आप लोगों के साथ आज जितने भी craft share किये हैं सभी handmade हैं और ये सभी मेरे craft collection में से बस 25% ही है बाकी के craft collection अगर मैं आप लोगों को दिखाने लगूं तो ये वीडियो काफी जादा लंबा हो जाएगा इसलिए मैं सुच रही हूं क्यों ना इसका अलग-अलग part बना कर आप लोगों के साथ शेयर किया जाए और अगर आप लोगों को आज का ये वीडियो अगर पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिए गा और साथ ये अगर आप मेरे चैनल को फर्स टाइम देख रहे है तो प्लीज चैनल को भी subscribe जरूर कर लेए और अगर आप लोग इसका next part देखना चाहते हैं तो please मुझे comment section में जरूर बताईएगा तो यहाँ पर मैंने जितने भी handmade craft शेयर की हैं इन सभी का वीडियो मेरे चैनल पर है आप लोग एक बार check जरूर कीजिएगा आज के इस वीडियो का हम यहीं पर end करते हैं और मिलते हैं किसी नय और interesting वीडियो के साथ तब तक के लिए खुश रहें और अपना खयाल रखें बाब बाई